mere bachpan ke din इसकी लेखिका महादेवी जी ने अपने बचपन की याद को बताते हुए लिखा कि उनके परिवार में कई पीढ़ियों के बाद कोई भी लड़की पैदा हुई थी। जब वो पैदा हुई थी 200 वर्षों से उनके परिवार में कोई लड़की नहीं थी। ऐसा सुना जाता है कि लड़कियों को पैदा होते ही मार दिया जाता था। महादेवी जी कहती हैं कि उनके बाबा जी ने उनकी प्राप्ति के लिए दुर्गा माता की प्रार्थना की थी। दुर्गा उनके कुल की देवी थी। जब उनका जन्म हुआ तो उनके परिवार को बहुत खुशी हुई, इसलिए उनके परिवार में उनके बहुत सम्मान और सेवा के साथ स्वागत किया गया। महादेवी जी को कष्ट सहन नहीं करने पड़े जो उनसे पूर्व उत्पन्न उनके परिवार की लड़कियों को सहने पड़ते थे। कहने का भाव यह है कि उनके परिवार में लड़की को जन्म के तुरंत बाद ही मार दिया जाता था और उनके बाबा उर्दू फारसी ही जानते थे। पिताजी ने अंग्रेज अंग्रेजी भाषा में ज्ञान प्राप्त किया था। उनके परिवार में हिंदी भाषा को पढ़ने लिखने वाला कोई भी नहीं था, किंतु जब उनकी माता जबलपुर से वधू बनकर के उनके परिवार में आई तो वह हिंदी जानने और पढ़ने लिखने वाली थी। उनकी माताजी काफ़ी पूजा पाठ किया करती थी और उन्होंने महादेवी जी को सबसे पहले पंचतंत्र पढ़ना सिखाया था। वो अपने बचपन के बारे में बताती हुई कहती हैं कि उनके बाबा उन्हें खूब पढ़ाना लिखाना चाहते थे। वे चाहते थे कि वह विद्वान बने, विदुषी बने और उनके परिवार का नाम ऊंचा हो। उनके दादाजी ने उर्दू फारसी पढ़ाने के लिए एक मौलवी साहब की नियुक्ति कर दी थी, लेकिन जब उन्होंने मौलवी साहब को देखा तो वो बहुत डर गई। दूसरे दिन जब मौलवी साहब आए तो वह चारपाई के नीचे छुप गई। इस प्रकार से उनको उर्दू और फारसी पढ़ने से छुट्टी मिल गई। उसके बाद संस्कृत पढ़ाने के लिए एक पंडित जी को बुलाया गया। उनकी माता जी को भी संस्कृत का काफ़ी ज्ञान था। महादेवी की माता जी जो थी उनको संस्कृत का काफ़ी ज्ञान था और गीता पढ़ने में उनकी रुचि थी। इसी तरह से जब वो पूजा पाठ करती थी तो महादेवी जी उनके साथ बैठ जाती थी और संस्कृत को बड़े ध्यान से सुनती थी। इस प्रकार से उन्होंने घर पर ही संस्कृत की शिक्षा प्राप्त की। उसके बाद उन्होंने मिशन स्कूल में दाखिला लिया। वहाँ पर उनको वातावरण अच्छा नहीं लगा।
और वहाँ बोले जाने वाली प्रार्थना जो थी वो दूसरी थी। उस स्कूल में उनका मन नहीं लगा, इसलिए उन्होंने वह स्कूल त्याग दिया और क्रास्थवेट गर्ल्स कॉलेज में उन्हें भेजा गया। वहाँ उन्हें पांचवी कक्षा में दाखिल करवाया गया। उस कॉलेज का माहौल काफ़ी अच्छा लगा उन्हें, वो कॉलेज उनको काफ़ी पसंद आया। और उस समय उस कॉलेज में विभिन्न धर्मों की लड़कियाँ पढ़ा करती थी। सभी लड़कियाँ एक साथ खाना खाया करती थी। उस मेश में प्याज का प्रयोग नहीं होता था, यानी पूरा शाकाहारी भोजन वहाँ पर बनाया जाता था। वहाँ की घटनाओं का वर्णन करते हुए वे कहती हैं कि उनकी यहाँ पर दोस्ती सुभद्रा कुमारी चौहान से हो गई थी। छात्रावास में एक पेड़ था, हॉस्टल में एक पेड़ था जिसकी शाखाएं बहुत लंबी और झुकी हुई थी। वहाँ पर वो सब खेला करते थे, सभी लड़कियाँ मिलकर के खेल खेला करते थे और वृक्ष की डालियों पर बैठ करके तुकबंदी लिखा करते थे। तुकबंदी किसे कहा जाता है? कविता की पंक्तियों का जो मिलान किया जाता है उन्हें तुकबंदी कहा जाता है। वहाँ पर स्त्री दर्पण नाम की एक पत्रिका प्रकाशित होती थी, जिसमें वे दोनों ही अपनी रचनाएं भेजा करती थी, अपनी कविता भेजा करती थी और वह कविता उसमें छप भी जाती थी। इससे महादेवी जी को काफ़ी प्रसन्नता होने लगी और कवि सम्मेलन में जब भाग लेने जाती थी तो वहाँ पर हिंदी का प्रचार प्रसार भी काफ़ी होता था। सन 1917 में जब वो छात्रावास में आई थी तो गांधी जी का सत्याग्रह आंदोलन चल रहा था। इलाहाबाद में आनंद भवन उन दिनों स्वतंत्रता संग्राम का एक केंद्र बन गया था, यानी स्वतंत्रता की बातें वहाँ पर काफ़ी चलने लगी थी। साथ ही हिंदी भाषा का भी प्रचलन बढ़ गया था और इसी के लिए हिंदी कवि सम्मेलन वहाँ पर किए जाते थे। जब भी कोई सम्मेलन होता था तो महादेवी जी की मैम उन्हें साथ ले जाया करती थी, वो अपनी कविताएं वहाँ पर सुनाया करती थी। वहाँ हरिऔध कवि जो हैं वह आया करते थे, कभी श्रीधर पाठक, रत्नाकर जी, सभी साहित्यकार और कवि वहाँ पर उपस्थित हुआ करते थे, वहाँ आया करते थे। महादेवी जी उस समय बड़ी बेचैनी से प्रार्थना प्रतीक्षा किया करती थी कि उनका नाम कवि सम्मेलन में कब पुकारा जाएगा। एक बार की घटना बताते हुए वह कहती हैं कि जब महात्मा गांधी आनंद भवन में आए थे तो वे लोग पैसा पैसा बचाकर, एक एक दो दो आने बचा करके उन्हें राशि को भेंट कर दिया करते थे। तो एक बार चांदी का कटोरा जो उन्हें इनाम में मिला था लेकर के जाती हैं और गांधी जी को दिखाती हैं। तो गांधी जी कहते हैं कि यह कटोरा उनको बहुत पसंद आया, तो उन्होंने कटोरा आगे बढ़ा दिया। तो उन्होंने कहा कि क्या तुम मुझे यह कटोरा दे सकती हो? तो उस समय महादेवी जी ने कुछ नहीं कहा और गांधी जी को वह कटोरा भेंट कर दिया। इससे उनको दुख तो हुआ, लेकिन कटोरे के बारे में पूछा, कविता कौन सी सुनाई यह नहीं पूछा। उन्होंने कविता सुनाने को भी नहीं कहा। छात्रावास में लौटकर सुभद्रा ने कहा कि जाओ कटोरा दिखाने। फिर बोली कि चाहे कुछ भी हो, खीर तो तुम्हें खिलानी ही होगी। अब चाहे तुम पीतल की कटोरी में खिलाओ या फूल के कटोरे में, मुझे इससे कुछ भी लेना देना नहीं है। यहाँ पर इस बात का यह मतलब है कि महादेवी को स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने की खुशी तो हुई, लेकिन उन्हें कटोरा न मिल पाने पर निराशा भी हुई। यहाँ पर उनके बचपन की मनोरम घटनाओं का चित्रण किया गया है और इसकी उनकी जो बात है उनसे यह पता चलता है कि उस समय भारत गुलाम था और बच्चा बच्चा स्वतंत्रता के लिए संघर्ष कर रहा था।
हो गया।